तारानगर से BJP उम्मीदवार हैं rajendra rathore. Rajendra Rathore के sach bedhadak से बातचीत की और हमारे संवाददाता लाल सिंह फौजदार ने उनसे की खास बातचीत। आइए देखते हैं।
राजस्थान में चुनावी रण सज चुका है। भाजपा ने अपनी दूसरी सूची में तिरासी प्रत्याशियों के नाम घोषित कर दिए हैं। इस दौरान कई दिग्गज नेताओं को टिकट दिए हैं तो वहीं कई टिकटों में बदलाव किया गया है। मेरे साथ नेता प्रतिपक्ष और तारानगर से भाजपा के प्रत्याशी rajendra rathore साथ हैं, उनसे बात करते हैं। राजेंद्र जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो कि आपको तारानगर से मैदान में उतारा है, लेकिन सबके जहन में एक सवाल है कि चूरू के बाद तारानगर क्यों?
तारानगर वो सीट है जहां भारतीय जनता पार्टी पंद्रह बार में सिर्फ दो बार जीती है, उसमें भी एक बार मैं जीता। चुनौती की सीट पर जा रहा हूं। मेरी इच्छा है कि इस बार चूरू जिले में congress का सुपड़ा साफ हो जाए, इसलिए तारानगर मैं लड़ूंगा और चूरू से हरलाल सारण लड़ेंगे। कुल मिला के जो चौसर हम बिछा रहे हैं, सबसे बड़ी शिकस्त हम अपने जिले के अंदर देंगे, क्योंकि मैं प्रतिपक्ष का नेता हूं। पहली करारी मात अगर मैं congress को मेरे ही गृह जिले में दूं तो उसी से पता लगेगा कि हमारा जन आधार कितना है।
राजेंद्र जी, हालांकि जिस तरह की सियासत आपने की है, आप जाति के वोट के मोहताज नहीं रहते हो, आपकी पकड़ जमीनी धरातल पर पकड़ मजबूत पकड़ मानी जाती है, क्योंकि चूरू जो सीट आपके लिए पहले भी कोई ज्यादा मुफीद नहीं थी, वहां से लगातार आप जीतते आ रहे हैं। क्या कमोबेश वैसे ही समीकरण तारानगर में है या अलग समीकरण है?
मैं समीकरण के आधार पर अपनी चुनावी बिसात को बिछाता नहीं। जनता जनार्दन का रूप है और जनार्दन सोच के अपना फैसला करते हैं। और मैं समझता हूं कि जहां बरस बरस कई बसंत बीत गए जिस जिले में घूमते फिरते, जिले का कोई गांव, कोई ऐसी ढाणी नहीं है जहां दर्जनों बार मैं नहीं पहुंचा हूंगा। इसलिए लोग मुझे जानते हैं, मैं लोगों को जानता हूं। और भारतीय जनता पार्टी के कालखंड में जिस प्रकार के काम हुए और इस congress ने जिस प्रकार लूट और झूठ का शासन चलाया और जिस प्रकार किसानों की बेदर, किसानों के साथ बदनीयती से congress ने निर्णय लिए, ये सारे मामले हैं। इसलिए हर वर्ग congress को इस बार अपने वोट की चोट से नस्ते नबूद करेगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि निश्चित तौर पर उन मुद्दों के आधार पर जो सब्जबाग congress ने वहां इलाके में दिखाए थे, जिनको पूरा नहीं कर पाए, उस आधार पर प्रकार का भ्रष्टाचार की भट्टी में राजस्थान जलता रहा, सांप्रदायिकता की आग झुलसती रही, इन सारे मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में जाएंगे और जीतेंगे।
राजेंद्र जी, गोविंद सिंह डोटासरा तब से आपने सुभाष महरिया की BJP में एंट्री कराई, तब से और तल्ख हो गए। हालांकि हमला तो लगातार आप पर बोल रहे थे, आप भी वार पलटवार कर रहे थे।
देखिए, असली असली युद्ध तो अब सजा है, खंदक की लड़ाई तो अब चालू हुई है। अब मैंने डोटासरा जी को कहा था कि जिस दिन युद्ध सजेगा उस दिन बात बोलेंगे, अब बात बोलेंगे और देखते हैं उनका रास्ता कितना सुगम रहता है विधानसभा में जाने का। चुनौती तो अब है, अब उनकी चुनौती स्वीकार करने के लिए मैं तारानगर जा रहा हूं और उनको उनके क्षेत्र में चुनौती देने के लिए जल्दी जा रहा हूं।
एक आपने प्रियंका गांधी को लेकर भी शिकायत की थी, क्या मामला है वो जो चुनाव आयोग गया?
प्रियंका गांधी जी ने देश के प्रधानमंत्री जी को लेकर जिस प्रकार की टिप्पणियां की, पूजा का अधिकार सबको है, पूजा में कौन क्या किस प्रकार पूजा करता है, किस प्रकार भेंट चढ़ाता है, उस पर किसी पर टिप्पणी करने का अधिकार नहीं। उन्होंने लिफाफे की बात कही, प्रधानमंत्री जी ने उस पूजा करने के बाद उसमें जो भेंट चढ़ाते हैं वो नगद डाली थी, और उसके बाद इस प्रकार की टिप्पणी करना वोटों के ध्रुवीकरण के लिए, ये चुनाव की गाइडलाइंस जो जारी हुई है उसके अनुसार ये प्रतिषेध है, नहीं कर सकता कोई भी। और ये आदत पड़ी है। अभी राहुल जी जमानत पर है, इसी प्रकार की टीका टिप्पणियों के कारण बहन उनसे आगे निकल रही है, इसलिए हमने कल चुनाव आयोग को जाकर तथ्यात्मक रूप से सारी चीजों की जानकारी एकत्रित करके शिकायत की है।
एक लास्ट सवाल, आप खुद और भाजपा की जीत के लिए कितने आश्वस्त हैं?
खुद भी जीतूंगा और भाजपा डेढ़ सौ को पार जाएगी।
ये थे rajendra rathore, जिनका कहना है कि मैं अपनी जीत के लिए पूरी तरह से आश्वस्त हूं, खुद भी चुनावी समर में जीतूंगा और भाजपा भी डेढ़ सौ के पार जीतेगी।
जी लाल सिंह।
Video जर्नलिस्ट त्रिलोक के साथ लाल सिंह फौजदार, sach bedhadak, जयपुर।